Hello students, in today's video we will find out the unit digit in the product. ठीक है तो यहाँ पर आपको एक प्रोडक्ट दिया गया है। ठीक है सिक्स एट वन टू का multiply three five two eight into three one seven nine into four three two four. ठीक है तो यहाँ पर आपको क्या निकालनी है? यूनिट डिजिट निकालनी है। ठीक है, इतने बड़े मल्टीप्लाई को करने से पहले मैं आपको छोटा सा मल्टीप्लाई करके दिखाता हूँ कि वहाँ पे आप यूनिट डिजिट कैसे निकाल सकते हो। Like fourteen fourteen into twenty five into six ठीक है, अब इसकी यूनिट डिजिट कैसे निकालेंगे? सिंपल है, ठीक है। फोर्टीन का सबसे पहले आप मल्टीप्लाई करोगे ना, यही तो करोगे सबसे पहले, होना भी चाहिए। देखिए फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। अब इसके आगे अगर मैं देखिए कुछ करूँगा तो क्या आएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव वन ज़ा फाइव, ये भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको करके दिखा दे रहा हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन हो जाएगा, यहाँ पे क्रॉस टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, ठीक है। कितना हुआ, सेवन सेवन फोर्टीन, एक fifteen, three, three hundred fifty आए। तो यूनिट डिजिट बतानी है ना अभी, यहाँ पे यूनिट डिजिट कहाँ से स्टार्ट होती है, यहाँ से, ठीक है। अभी लेकिन यहाँ पे एक मल्टीप्लाई रह गया है सिक्स का, तो सिक्स ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, ट्वेंटी वन। तो यूनिट डिजिट अब पूरा मल्टीप्लाई होने के बाद क्या आई, ज़ीरो, ठीक है। देखिए अब मैं देखिए यहाँ पे कुछ ना करता, केवल इसका मल्टीप्लाई कर देता, इसकी लास्ट संख्या और इसकी, ठीक है, यूनिट डिजिट मतलब इसकी यूनिट डिजिट और इसकी यूनिट डिजिट का मल्टीप्लाई किया, ठीक है। फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ज़ीरो। अब देखिए यहाँ पे नीचे तो कुछ और आएगा नहीं, तो ज़ीरो कन्फर्म था, ठीक है। तो मैं ये कह सकता हूँ फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी का जो मल्टीप्लाई करने पे यूनिट डिजिट आएगा ना, वो आप डायरेक्ट ले सकते हो यहाँ पे, देखिए, ठीक है। जो यूनिट डिजिट आई है ना, फिर उसके उससे आगे वाली संख्या से मल्टीप्लाई हुआ है, सिक्स सेवन ज़ा सॉरी सिक्स ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ओके। तो अगर मैं ये कह दूँ कि यूनिट डिजिट का मल्टीप्लाई यूनिट डिजिट से करो, ठीक है, उसके बाद जो यूनिट डिजिट आए, ठीक है, इसका मल्टीप्लाई मैंने यूनिट डिजिट का मल्टीप्लाई यूनिट डिजिट से किया, इसके बाद जो रिजल्ट आया उसका भी मल्टीप्लाई यूनिट डिजिट से ही कर दो। मान लो अगर ये सिक्सटी वन भी होता ना, तो भाई वन से अगर मान लो ये थ्री हंड्रेड फिफ्टी आया ना, सिक्सटी वन होता तो क्या लिखते हैं, वन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद मुझे यहाँ पे कोई, कोई मतलब नहीं, फिर यहाँ पे क्रॉस हो जाता, फिर उसका भी रिजल्ट क्या होता है, यूनिट डिजिट का जो नंबर होता ज़ीरो। ठीक उसी तरह से यहाँ पे केवल हमें यूनिट डिजिट से मतलब है, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं, टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है, सिक्सटीन की यूनिट डिजिट सिक्स, ठीक है। अब सिक्स का मल्टीप्लाई किसमें होगा, नाइन से, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, ठीक है, फिफ्टी फोर फिफ्टी फोर आया, और फोर यहाँ पे लेंगे, और फोर का मल्टीप्लाई कैसे होगा, फोर से, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, यूनिट डिजिट क्या है सिक्सटीन में, सिक्स है, फाइनल आंसर आपका सिक्स हुआ। होप सो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.